नमस्कार साथियों, मैं फिर से आ गया हूँ Bahrain country से और मैं आपको Bahrain country से कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ चाहता हूँ तो प्लीज़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। देखिए, Bahrain country में आपको अगर आना है, अगर आपने वीज़ा अप्लाई कर दिया है या आप जॉब ढूंढ रहे हैं Bahrain country का, या आप कोई भी ट्रेड से आने वाले हैं, तो यहाँ पे आपको कैसा कैसा वर्क होता है, क्या क्या वर्क है यहाँ पे और क्या क्या यहाँ पे प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, मैं इन्हीं सारी टॉपिक में मैं बात करने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ठीक है दोस्त, देखिए आज सुबह का मौसम है, मैंने सुबह सुबह ही मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट किया है। मैं आज फर्स्ट टाइम सुबह में वीडियो बना रहा हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे ज़्यादातर जो है Bahrain country में आपको कंस्ट्रक्शन की वर्क जो है सबसे ज़्यादा 80 परसेंट यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क मतलब कि वर्क होता है। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, इंडस्ट्रियल बहुत कम है, इंडस्ट्रियल में बहुत कम कंपनी जो है काम करवाती है। यहाँ पे दो ही नाम जो है कंपनी आती है इंडस्ट्रियल में, एनएसएच कंपनी और बापको कंपनी। उसके बाद और भी कंपनी है, अभी उसको उसका मालूम नहीं है, लेकिन जो ज़्यादा नाम जो है जिस कंपनी का है, मैं उस उस कंपनी के बारे में आपको बता रहा हूँ कि ये कंपनी आपको ज़्यादातर इंडस्ट्रियल में काम करवाती है। तो यहाँ पे आपको कभी भी इलेक्ट्रिशियन में, प्लम्बर में, चाहे सेंटी कारपेंटर में, चाहे फिनिशिंग कारपेंटर में, लेबर में कभी भी आ रहे हैं तो यहाँ पे आपको मैं बता दूँ कि ज़्यादातर जो कंपनी है कंस्ट्रक्शन का काम करवाती है, ज़्यादातर मतलब कि बिल्डिंग, एक छोटा छोटा सा मतलब कि बिल्डिंग बनता है, मतलब कि हाउस हाउस बिल्डिंग बोलिए उसको, हाउस बोलिए, जो भी बोलना है आप बोल सकते हैं, उसमें आपको वर्क करना पड़ता है। और मतलब कि तमाम तरह की जो मतलब कि ट्रेड में जो आ रहे हैं, लेकिन जो आप मॉल में काम करना चाहते हैं उनके लिए तो मॉल है यहाँ पे। जो यहाँ पे मतलब कि रेस्टोरेंट में काम करना चाहते हैं तो रेस्टोरेंट भी है यहाँ पे। मतलब कि यहाँ पे तमाम तरह के जॉब है, ऐसा नहीं है कि जॉब नहीं है। तो उसके बाद मैं बता दूँ कि अगर फ्रेशर लोग आ रहे हैं तो भाई साहब एक चीज़ का ख्याल रखिएगा, यहाँ पे आने के बाद आपको बहुत सारे प्रॉब्लम जो है फेस करना पड़ सकता है, तो उससे घबराइए नहीं। वो आपका दिन है, वो एक दो महीना, तीन महीना, चार महीना में आपका दिन जो है वो निकल जाएगा। क्योंकि फ्रेशर लोग यहाँ पे आते हैं तो बहुत सारे जो है प्रॉब्लम फेस होता है उन लोगों के साथ में, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम गल्फ़ में आ रहे हैं और यहाँ पे वो मतलब कि कोई काम के बारे में वो लोग नहीं जानते हैं कि यहाँ पे काम कैसे होता है। इंडिया का काम में और यहाँ का काम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इंडिया का काम थोड़ा नॉर्मल है, लेकिन यहाँ का जो काम है थोड़ा हार्ड है। तो यहाँ का, यहाँ के हिसाब से वो नॉर्मल है, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि बहुत हार्ड है। देखिए जो काम किया है उसके लिए कोई हार्ड नहीं है, जो काम नहीं किया है उनके लिए तो भाई हार्ड तो होगा ही।
तो जो काम किया है उसके लिए ठीक है, जो काम नहीं किया है तो उसके लिए तो हार्ड है। तो इसीलिए कभी भी घबराइए नहीं। जो फ्रेशर लोग आ रहे हैं, चाहे लेबर हो, चाहे सेटिंग कारपेंटर हो, चाहे इलेक्ट्रीशियन हो, चाहे प्लम्बर हो, चाहे टेक्नीशियन हो, चाहे इलेक्ट्री कोई भी ट्रेड से हो, वो लोग फ्रेशर लोग जितना है घबराइए नहीं। रिटर्नर लोग को तो मालूम है कि गल्फ़ कंट्री में कैसा काम होता है, कैसा नहीं होता है, वो लोग को पूरी अच्छी तरह से मालूम है। तो वो लोग भी कभी कभी क्या होता है, दूसरे अगर कंट्री से आते हैं Bahrain country में, तो दूसरे कंट्री का काम जो है वो लोग अल, अलग तरीके से किए होते हैं और यहाँ पे जो काम होता है कभी-कभी अलग तरीके से होता है, तो वो लोग भी थोड़ा सा घबरा जाते हैं। लेकिन घबराना नहीं चाहिए। मैं आपको यही बोलता हूँ कि देखिए, मैं भी फर्स्ट टाइम यहाँ पे आया था तो मैं भी बहुत मतलब यहाँ पे हार्ड वर्क किया, बहुत मैंने देखा, बहुत समझा, बहुत जाना, तब मैं यहाँ पे अभी तक टिका हूँ। तो इसीलिए मतलब कि हर कंट्री में मैं गया अभी तक, मतलब दो चार कंट्री में भी घूमा हूँ, तो हर कंट्री का सेम सेम है। ऐसा नहीं है कि आपको ये कंट्री में ऐसा है तो वो कंट्री में ऐसा है। देखिए, हर कंट्री में अगर कंपनी में है तो हर कंपनी में कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम तो होता ही है, ये आपको मालूम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको कंपनी कितना भी अच्छी कंपनी क्यों ना हो, आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर होगा, ठीक है। तो किसी कोई भी कंपनी हो, मैं ये नहीं बोलूँगा कोई भी कंट्री का कंपनी हो, आपको थोड़ा बहुत तो प्रॉब्लम जो है आपको फेस करना पड़ेगा। तो ये इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे जो वर्क की बात करते हैं तो वर्क में आपको अगर लेबर है तो लेबर का काम मालूम है यहाँ पे कैसा होता है। यहाँ पे आपको कोई मतलब कि अगर कोई मट्टी उट्टी यहाँ पे ये नहीं को-, कोड़ना है, आपको मशीन सारी यहाँ पे मशीन की व्यवस्था है। यहाँ पे मशीनरी ज़्यादा सामान जो है इस्तेमाल होता है यहाँ पे। यहाँ पे आपको कोई भी हाथ से, इंडिया में तो होता है कि चलिए हाथ से कर देते हैं, चलिए हाथ से इतना दूर है आप थोड़ा मट्टी निकालते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे हर चीज़ का मशीनरी है, आपको बस उस, उसमें सपोर्ट करना है। उस वो जो मशीन है वो मशीन ही आपको पूरा काम करके देगी, बस आपके उस मशीन के साथ में रहना है। अगर लेबर में कोई आ रहा है तो, चाहे और भी ट्रेड है उसमें मतलब कि बहुत सारे मशीनरी चीज़ है, मशीनरी चीज़ से यहाँ पे बहुत ज़्यादा काम होता है। तो चलिए दोस्त, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने भाई को सपोर्ट कीजिए। आपका भाई Bahrain country से इन्फॉर्मेशन दे रहा है। जय हिंद, जय भारत।